हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी Anda ki ekdum nai recipe। हमारे यहाँ इसको Shahi Anda Curry बोला जाता है। ये रेसिपी बड़ा ही डिलीशियस होता है। इस रेसिपी को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपके घर में कोई मेहमान आ जाए तो ये रेसिपी आप बनाकर दे सकते हैं, बड़ा लजीज रेसिपी है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक कर ले, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ मैं चार अंडे ली हूँ, चार अंडे का बना रही हूँ। उस हिसाब से मैं अदरक प्याज लहसुन यूज करूँगी। आप जितना अंडा का बनाइएगा उस हिसाब से यूज कर लीजिएगा। मैंने गैस को ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिया है, उसमें तीन बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो मैंने एक चम्मच जीरा डाला है। जीरा चटक गया है तो यहाँ पर मैंने दो बड़ा साइज का प्याज को चॉप करके डाल दिया है और तीन हरी मिर्च को मैंने इस तरह से काट लिया है। और इसको अच्छे तरीके से हम लोग हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे, इसका कलर चेंज होने तक। और यहाँ पर मैंने दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं प्याज का कलर गोल्डन हो गया है। तो मैंने एक चम्मच कुटी हुई अदरक लहसुन लिया है और इन सभी को अच्छे से चला लेंगे। इन सभी को दो से तीन बार चलाने के बाद यहाँ पर मैंने एक बड़ा साइज का टमाटर और थोड़ा सा धनिया पत्ता पीस कर ले लिया है। इसको डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा यहाँ पर पानी डालेंगे ताकि ये मसाला टमाटर प्याज अच्छे से सेट हो जाए और इसको अच्छे से चला लेंगे। चार से पाँच बार चलाने के बाद हम लोग यहाँ पर डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर। इन सभी को हम लोग अच्छे से चला लेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम लोग इसको दो से तीन मिनट तक भूनेंगे और ये मसाला अच्छे से भुना जाएगा। और या, यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने दो से तीन मिनट तक मसाले को अच्छे तरीके से भून लिया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, इससे बड़ा ही टेस्ट अच्छा आता है और फ्लेवर भी अच्छा आता है। आप लोग चाट मसाला होगा तो ज़रूर डाल लीजिएगा। और इसको दो से चार बार चला लेंगे। बेसिकली इसको तीस सेकेंड या चालीस सेकेंड भून लेंगे और फिर इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, यानी कि एक कटोरी पानी हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे। आप देख सकते हैं मसाला कितने अच्छे से भुना गया है। मसाला अच्छे से भुना जाता है तो कोई भी सब्ज़ी बनाइए उसका फ्लेवर ही अलग होता है। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी पानी डाल दिया है फ्रेंड्स। इसको हाई फ्लेम पर मसाले में उबाल आने देंगे। यहाँ पर ग्रेवी में उबाल अच्छे से आ गया है, आप देख सकते हैं। तो चारों अंडों को हम लोग बारी बारी से एक प्याली में फोड़ लेंगे, एक एक अंडा करके डालेंगे। तो मैंने एक अंडा को डाल दिया है एक प्याली में फोड़कर, फिर दूसरा अंडा दूसरी जगह पर डालेंगे और तीसरा अंडा तीसरी जगह पर। ऐसे ही चारों अंडों को हम लोग अलग-अलग जगह पर डाल देंगे।
और मीडियम फ्लेम पर इसको ढककर दो मिनट तक छोड़ देंगे। दो मिनट हो गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये एक तरफ से कुक हो गया है। इसको हल्के हाथों से हम लोग चारों अंडों को बारी-बारी से पलट लेंगे। और ये डिलीशियस रेसिपी सभी को बहुत ही पसंद आएगा। एक बार इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करें। बैचलर भी ट्राई सक, कर सकते हैं, इसमें कोई झंझट नहीं है, एकदम झटपट बन के रेडी होता है पाँच से छः मिनट के अंदर। तो दो मिनट पलट कर मैंने दो मिनट फिर से कुक किया था और यहाँ पर ये देखिए ये एकदम अच्छे से कुक हो गया है दोनों तरफ से। तो इसको हम लोग ऐसे चला लेंगे चारों तरफ से चलाकर। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता कट करके रखा है, इसको डाल देंगे। धनिया पत्ता डालकर हम लोग यहाँ पर ढक देंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको एक मिनट तक रेस्ट पर छोड़ देंगे। ये एकदम अच्छे से रेस्ट हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से सेट हो गया है। अब हम लोग इसको सर्व करेंगे। ये हमारा सुपर टेस्टी Shahi Anda Curry बनके रेडी है। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। अंडे की एकदम नई रेसिपी है। आपके घर में अगर कोई मेहमान आ जाए तो ये एक नया आइटम आप बनाकर दे सकते हैं। मेहमान आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। स्पेशली बैचलर्स इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं, एकदम इजी रेसिपी है। अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.